Hello friends, welcome back. DCW stock का एनालिसिस करेंगे और देखेंगे DCW में क्या एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ मोमेंटम आएगा या फिर एक आएगा करेक्शन, क्योंकि आप देख सकते हैं पिछले एक दो महीने में स्टॉक ने एक अच्छा खासा मोमेंटम दिया है जो कि ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट का रिटर्न है, जो कि वेरी गुड है। स्टॉक का आज का क्लोजिंग आया फिफ्टी सिक्स रुपये सिक्सटी पैसा का। तो स्टॉक का पास का रेजिस्टेंस और सपोर्ट देख लेते हैं। तो पास का सपोर्ट है जहां से स्टॉक ने आज पुल बैक दिया है जो कि है fifty three rupees thirty five पैसा का। अगर स्टॉक में fifty three rupees thirty five के नीचे क्लोजिंग आना चालू करता है तो स्टॉक में थोड़ा मोड़ा गिरावट देखने मिल सकता है, जो कि स्टॉक को फिर से एक रेंज में फंसा देगा जो कि है पैंतालीस रुपये से पचास रुपये के बीच में। अगर स्टॉक के ऊपर की तरफ मोमेंटम करना है तो स्टॉक को पहले एक सिक्सटी का एक हर्डल है जो कि रेजिस्टेंस के तरह काम कर रहा है स्टॉक को, वहाँ जब जब जा रहा है स्टॉक एक नीचे की तरफ करेक्शन दे रहा है, जो कि देख सकते हैं सिक्सटी के पास से करेक्ट होकर स्टॉक ने फिफ्टी रुपीज़ का, फिफ्टी थ्री रुपीज़ का एक लो लगाया, फिर वहाँ से एक बाउंस बैक कर रहा है। तो स्टॉक को पहले सिक्सटी रुपीज़ का एक मेजर हर्डल क्रॉस करना पड़ेगा। अगर स्टॉक एक बार सिक्सटी रुपीज़ क्रॉस करता है तो स्टॉक में एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ मोमेंटम आ सकता है, जो कि स्टॉक को फिर से पहला टारगेट हम लोग का एट्टी रुपीज़ रहेगा, फिर दूसरा टारगेट रहेगा हंड्रेड रुपीज़। एट्टी रुपीज़ के ऊपर अगर स्टॉक फिर से सस्टेन करता है, जैसे एक अच्छा खासा रेंज बना के फिर ब्रेकआउट आता है, तो स्टॉक में ईजिली हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट देखने मिल सकता है। अगर किसी को फ्रेश बाइंग करना है तो वो अभी बाई कर सकता है। स्टॉक में स्टॉप लॉस एक अच्छा खासा स्टॉप लॉस लगा के चल सकता है जो कि फिफ्टी रुपीज़ का आएगा। स्टॉक फिफ्टी रुपीज़ के नीचे आता है तो एग्जिट ले ले, उसके ऊपर बन रहा है तो स्टॉक थोड़ा पॉजिटिव रहेगा और टारगेट हम लोग को ईजिली अचीव हो सकता है। टारगेट अचीव होने के लिए पहले को सिक्सटी रुपीज़ का ऊपर का एक ब्रेकआउट देखना मिल, मिल सकता है, उसके बाद, उसके बाद ही मोमेंटम आएगा, जो कि पहला टारगेट रहेगा अस्सी, दूसरा टारगेट रहेगा सौ।